आपको याद है, मुक्य मेर के अनुपगर शाखा, वो इसकी सभी बित्रकाव का, हम लोगों ने पुनर निवान करा के और अनुपगर शाखा के अंतिल छोड तक पानी तोंचाया, यह अनुपगर वाले यहां बैठे हुए हैं, अरे माराज, इन्होंने हमको कितना परिशान क किया, अब पहली रफा, जब मुक्य मंत्री मन के आई, तो मैं तो नम सिखिया थी, इन्होंने वो शुरू किया हुआ, आंडोलन, मैं सीख रही थी, कि मित्रिका क्या होती है, और नहर क्या होती है, और यह सब सीख रही थी, इन में से आया कोई नहीं मेरे पास, बैठ गए, हंगामा बना, और इतना हंगामा बना, इन लोगों को बहुत लोग घायल दी हुआ, बहुत लोगों की मुसीबत भी हो गई, यह सब हुआ, बाद में मैंने इन लोगों से पूछा, कि तुम्हें यही काम करना था, तो मेरे पास आ जाते, एक मिनिट के अंदर में तुम्हार करोगे, तब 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 तुम्हारा काम होगा नहीं, अभी चल रहा है, आप मैं देख रही थी, कि गिहों की खरीब, ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन की अनिवार पर कर दी हुआ, बहिया आप अनिवार रहे हैं, कि आपको यह रेजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, लेकिन यह ओनलाइन की जो गिर्दावरी बगरा है, और रेजिस्ट्रेशन साइट, क्योंकि नहीं खुलती है, इसकी वज़े से करीबन 5% किसान ऐसे हैं, जिनका रेजिस्ट्रेशन हुआ है, अब आप समझ लीजे, कितने किसान बिचारे, तडप रहे हैं, कि हमारा सामान बिच जाए पर उपिक नहीं रहे है, पड़ा हुआ है, घराब हो जाएगा, और जब बिचली का बिल है, और फिर कहते हैं कि मुफ्त बिचली, मैं यही कहती हूँ कि गलत बात कोई किसी को बोलना नहीं चाहिए, यह आपका ही रूल है सही बात सब को कहना चाहिए, और अगर नहीं कर सकते तो कह देना चाहिए भाई सार, उपने कर सकते हैं, जब कर पाएंगे तो अब हमात के लिए कर देंगे, घरेलो बिचली एक समय था जब बाईट से 24 घंटे मिला करती थी, एक समय था जब किसानों के बिचली 6 घंटे तक मिला करती थी, एक समय था जब गौरणपद के द्वारा गाउं से गाउं जुड जाते थे, जुड गए थे, आज 23 में से 4 यूनिट बिचली के तो बंद हैं, और जो बाकी 19 हैं, उन्हें बिचली कमी निकल दी, पुराने जमाने में महराज, शाहिसे आप सबको बहुत सारी बधाई देना चाहती हूँ, कि आपने एक ऐसा सुन्दर, मंदिर नहीं आपने एक ऐसा सुन्दर मंदिर बनाया, ऐसा भव्य मंदिर बनाया, और मुझे गर्व है इस बात का, कि खाली विश्नोई समाज का मामल है और सब लोगों ने मिलके छंडर सा मंदिर बनाया है यह आप हम सब करेंगे इश्वरस इस प्रात ना करेंगे कि आने कि मधा आपके उपर न्याय करने वाली ऐसे संकार आ जाए जो हम सब का हाथ प्याल से के इस मंदिर की आपको याद आएगी कि सुर्थगण की इस पावन धरापर अब मैं राष्टिय द्यक्ष बुडिया जी से अग्रा करूंगा कि संग्षेप में धन्यवाद ग्यापित करें और दो शब्द करें विश्णोई महासबा के राष्टिय द्यक्ष देवेंदर जी बुडिया आपो कर्में छाकी महारता आगे हिन के बशुन्द्रा राजे अशुन्द्रा राजे पशुन्द्रा राजे सुरोगण की धरती पाई हमारी यसस्ली प्रेमेत्ट द्चाबक चाई अब सुन्द्रा जी शारी वदले की आग्मिंटस्थ का आप लोग सब यहां इकटा हुए है और आप लोग सब को इन माइक तो काम नहीं कर रहा है आप लोग सब को मेरा बहुत सा ऐपली जन्यवाद कर आप लोग ने सबने प्यार से मेरा स्वागत किया इसके लिए बहुत बहुत ख़़के जन्यवाद कर दो करके बादे निजना पार्वी कि बसके तो अनी कि आखिए पर आखिए एक है रागति है तो अनी कि जाए एक है कि तो इस ऐसे जाए है और बाईव को अने देखने सब्सक्राव औरह जायें थे भोलिए मेरे साथ जंबेश वाराज की जय मारा जिम की तो हालत करया वैं है ने NICKर रहे हैं आई हीने निक तो वहां बचारों के क्या हालत ठीक आप कर दोगे मुझे पता है जोसे मेरे साथ बोलिए जंबेश्वार महराज की जय हुई ठीक बात हमारे हरद्वार इसे आए इतने दूर से हम लोगों के बीच में और बहुत ही प्रतिष्ठा के कथा वाचे आरणिया अध्यक्ष देविन्र जी आपको मेरा प्रणाम और अखिर भारतिय जंबेश्वर सेवादल अध्यक्ष हमारे याद्रो विनोच जी यही विनोच जी प्रणाम हमारे सांसद भाई नियाचन जी दूसरा वाला तो गया क्योंकि आगे का कालिक्रम है इसलिए उसका काम में जाकि वहां वह वही मेरा भाई हमारे साथ सहयोगी विदानसवा के अंदर विदायक विहारी विश्णोई जी पूर्व सांसद हमारे जस्वन जी बिश्णोई जस्वन जी इतने दूर से हम लोगों के बीच में आए हैं मराज ने को देख के अच्छा लगता है क्योंकि हमारा दूर शुरुवात ही वहीं से दोनों के साथ राम सिंग जी वो भी आगे गए है और राम प्रताप जी हमारे विधायक राम प्रताप जी हमको ये भक्ती रस का आनन देने वाले हैं हर द्वा से पधारे हमारे पूज राजेंदर नंद जी के महराज जी को भी आज इस मज़ पर मैं पढ़ाम करना चाहूंगी और विश्णोई समिती सुरत गड़ का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहूंगी जिनों ने मुझे इतने पवित्र कारिकम के अंदर यहां बुराने का काम किया मुझे याद है जब मैं मुक्य मंत्री थी और महराज ने हमारे समाज की तरुस से हमारे सब पूरे परिवार की तरफ से हम तयार करना चाहते हैं ताकि हमारा जो यह सपना था तो हम पूरा तरह से सकार कर सकें मामला आसान नहीं था हमारा जी जानते हैं परतु यह जमीन हम लोगों ने पट्टा बना के और 27 मार्च को 2018 समय आपके हाथ में यह पट्टा देने का काम किया मैंने उस समय आपको यादो का मारच मैंने कहा था कि मेरी यही मेरा विश्वास है कि आगे चलके बहुत ही जन्दी बहुत ही जन्दी आप एक बहुत ही भव्य मंदिर बना कर हम लोगों को यहां देंगे और मुझे फिर आप वहां मंदिर दर्शन करने में आप लोग मेरे क बुलाई दिये अब यह राजनीत होती है महाराज बोलना भी पड़ता है और आप लोगों को हां भी करना पड़ता है परन्तु यह जरूरी नहीं है क्योंकि जब समय निकल जाता है मंदिर तीन-चार माईने तीन-चार साथ बात बनते हैं कौन होता है कौन नहीं होता है रा गया है जिसका मैं बहुत दिन से इंतजार कर रहे थी पर तो में में यह नहीं था कि इतने जल्दी मैं दर्शन कर पाऊंगी आज वो मंदिक भव्वे हमारे सामने खड़ा है और आप लोगों ने मेरे उसके दर्शन भी करा दिये और इसी बहाने महाराज जी इंसाफ आप भूले नहीं आपने मुझे बुलाया भागिरत जी आपको आपके पूरे सब मैंने साथियों को मैं आप सब को बिलाएं जी धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोगों ने कर्मट तरीके से मेरे को कहके और मेरे पास आत्मी भेजके ये कहा कि आपको वहाँ आना पड़ेगा नहीं तो ये हमारा काम पूरा नहीं बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखो जबो जी महाराज ने 1480 में विश्नवन पंथ की स्थापना की थी महाराज और हरी नाम का वाचन किया था हरी भगवान विश्नु का नाम हूद मानते हैं कि विश्णोई शब्द जो है वो वईश्णवी शब्द से निकला है और इसका अर्थ्व है भगवान विश्णू के उपासक वे मेरे सामने बैठें गुरु जी ने ये कहा था हम सबको कि भगवान हर चीज में दिखता है कंड में चोटी सी चोटी चीज में आपको दिख जाएगा पेडों में है पत्तों में है जल में है आकाश में है प्रित्वी में है पशु में है पक्षी में है और हर जगे पे जहां आप देखते हो वहाँ आपको भगवान चाहों तो दिख जाता है उन्होंने हमें ये संदेश दिया कि प्रकृति को पेड़, बोदे, जानवर इन सब को पशु पक्षी इन सब को हम लोगों को मिल कर संभालने की कोशिश करनी चाहिए आज भी दुनिया के अंदर विश्णोई समाज का नाम है सब दूर लोग कहते हैं कि एक ऐसा समाज है दुनिया के अंदर जिसने किसी भी पशु या पक्षी, अगर वो बिमार है, चोट है तो पहले तो उसको समालेंगे और फिर किसी को भी परशु पक्षी को चोट नहीं करने देंगे उस्ते चोटनी डाजने देंगे ये है विश्वाई समाज और इसका नाफ्स दिन्या के अंदर लोग जानते हैं बहुत ही सरल चीज है परंतु चौदवा जो है वो कहता है कि जूट नहीं बोलना कितना सरल है पर तो सुबह उठके अपने को तो दिन में अंदर एक दो तो नि निकली जाते हैं आज कल कहीं लोगों को निंदा किये बिना नेंदी नहीं आती वर्व पहराजी और जूट और जूटे आरोप उनके लिए रोज-रोज कहीं इने ये कहीं बात करके ही छोड़ते हैं और खासकर राजनीती के अंदर तो आपको ये मिली जाता है निंदा और क कोई लोग है ऐसे मैं केरें सब नहीं है कोई-कोई लोग है सुबह सुबह आप अगवार खुल दो कि बैठे सब को अभी सुबह टीवी देख लो या सोशल मीडिया पे चले जाओ तो कोई नकूई आपको जूटे आरोप लगाते हुए दिखेगा ही और मिंदा तो मैं समझती महराज एक किसम से एक बड़ी चीज है क्योंकि जिन्ना उन्ही उसी के होती है और जूटे आरोप भी उसी के होती है जो दूसरों के नीद उड़ाता है तो जो दूसरों के नीद उड़ा देता है उसकी निन्ना तो करेगा या उसके बारे में जूटे आरोप तो करेगा ही क और ऐसे लोग सोचते हैं कि अगर हम सौ बात जूट बोल देंगे तो आगे चलके वो जूट सच हो जाएगा है ना बोलते जाओ बोलते जाओ बोलते जाओ तो वो सच हो जाएगा लेकिन जूट की है जुकर रिica कर से थे हो है बिसकित दो घूट सबकू है तो हैं करी कि अख्यूस हो जाटी दूट से झाठी कर दो अगाओळचर जय किया ज अकार। अम est Anda कि उक ऑच्रड कर दो हो जुका कर अजय कि युड़ीजचर हो चार। जयाएंटorta. जयाएंटथोपको करतों जयाएंटों. श्हार मैं जुता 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 जुता. के टेयाएंटों रियाएंटों. अलोंतों आ ियाएंटों. आओ आओ अवार्चिल जोगर्ण शोद्सिता से ऊसे तो पुझए अप्रताँ में करता हूँ साथ हमने उस ऐसे बिघड छेत्र में ऐसे अनौत छेत्र में जाकर हम लोगों ने उस तर बहुत काम किया हमें सब हमें बेटा कहकर पुकारती थी बेटा भी ये काम करना है उनको भेग कर आज माताजी की याद आई हम छोटे बच्चे जो ग्वालर में गए महल में तो तो भी सब factee ने कहा विद्धा ए विव सता सम्मान लीए इसलिए आप कर दो करेंगी इतना भाब देखा जाता है इतनी सरधा देखी जाती है, संतों के बिलती ही नहीं हमारे बीच में अखिल वारतिये विशनोई महासबा के परदान श्री देवेंदर जी बूड़िया पजारे हैं विशनोई सबा समिती आपका हार्दिक स्वागत और अभिननन करती है समाज की सरवच संस्ता अखिल वारतिये विशनोई महासबा के आप अध्यक्ष हैं और आपने अध्यक्ष बनने के पस्चात समाज में विकास की गंड़ा वहादी है समरातन फांडेशन में आपने बढ़ चड़ते पास बैठ गए, हंगामा बना और इतना हंगामा बना इन लोगों को एक कि निक बहुत लोग घायल भी हो है बहुत लोगों की मुसीबत भी हो गई है, सब हुआ बाद में मैंने इन लोगों से पूचा कि तुम्हें यही काम करना थे, तुम मेरे पास आ जाते एक मिनिट के अंदर में तुम्हारा काम वैसे ही करना था। फैरी कर देती। परण तुम आप महाराज क्या है परिवार में जब अपन आदत डाल देते हैं ना? कि जब तक तुम लाश होगे नहीं, धरना नहीं करोगे, लड़ोगे नहीं, जब तक यह सब काम नहीं करोगे, फ्री, सौ यूनिट बिजली फ्री हो रही ना, अरे भाई साथ, फ्री मिल रही है, आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है, वर फ्री मिल रही है, और बिजली में जो बिल है, वहां ने ने चार्ज लगते जाते हैं, तो इनको याद आ जाए कि ये बिजली का बिल है, औ और फिर कहते हैं कि मुफ्ट बिजली मैं यही कहती हूं कि गलत बात कोई किसी को बोलना नहीं चाहिए यह आपका ही रूल है सही बात सबको कहना चाहिए और अगर नहीं कर सकते तो कह देना चाहिए कि भाई साब हम नहीं कर सकते जब कर पाएंगे तो हम आपके लिख कर देंगे गरेलो बिजली एक समय था जब 22-24 घंटे मिला करती थी एक समय था जब किसानों के बिजली 6 घंटे तक मिला करती थी एक समय था जब गौरववपद के द्वारा गाउं से गाउं जुड़ जाते थे जुड़ गए थे आज 23 में से 4 यूनिट बिजली के तो बंद है और जो बाकी 19 हैं उन्में बिजली कमी निकलती है ख्री मिल रही है आ रही है जा रही है आ रही है आ रही है जा रही है और अजस्ट को बिजली करते हैं और फिर कहते कि मुफ्ट बिजली मैं यहीं कहती हूं कि गलत बात कोई किसी को बोलना नहीं चाहिए यह आपका ही रूल है जही बात سबको कहना चाहिए और अगर नहीं कर सकते तो कह देंا चाहिए बाई था आपके लिख कर देंगे गरेलो बिजली एक समय था जब 22 से 24 घंटे मिला करती थी एक समय था जब किसानों के विज़ी 6 घंटे तक मिला करती थी एक समय था जब गौरवपत के द्वारा गाउं से गाउं जुड़ जाते थे जुड़ गए थे आज 23 में से 4 यूनिट विज़ी के तो बंद हैं और जो बाकी 19 हैं उनमें बिज़ी कम ही निकलती है शायद आप भी वही मानते हैं और जहां कोई काम बिना पैसे के नहीं होते महराज तो वहां महंगाई कम होगी तो कैसे होगी जब रश्टाचार राहत कैम लगेंगे महराज तो मैं समझती हो कि महंगाई अपने आप ही कम हो जाएगी ने तो हर चीज़ के अंदर किसी काम के अंदर ये सब बैठें काम पे जाते हैं इतने बड़े लेबल की चोरियां अगर होगी तो फिर क्या होगा महंगाई तो बड़ेगी ना तो ब्रश्टा चाल रात कैम्प हो जाएंगे तो थोड़ा सा फाइदा नहीं होगा फिर एक चोदा निवन निवन आपका वो है कि जूट बोलना नहीं तो जूट बोलकर सत्ता प्राप्त करना महराज लोगों को धोका देना और सत्ता प्राप्त करना यह क्या चीज है कौन सी करजा माफी हुई है कौन से खेतों के पास आपके आग्रू प्रोसेसिंग यूनिट्स लग गए है